नमस्कार दोस्तों बोल्सकाई मैं आपका स्वागत है सरदियों के इस मौसम में जुकाम खासी होना काफी आम बात है आम तोर पर ये समानने घरेलू उपचार और दवाईयों के माध्यम से ठीक भी हो जाती है पर क्या आपको खास्ते छीकते समय चाती के आसपास दर्द बना रहता है अगर हाँ तो ऐसी कंडीशन के बारे में साबधान हो जाईए इस तरह के दर्द को नजर अंदास कर देना गंभीर स्वास्ते जटिलताओं का कारण बन सकता है अगर आपको पिछले कुछ समय से ये दिक्कत बनी हुई है तो समय रहते डॉक्टर से संपर करके इसकी जाँच करा ले इसे सीने में संकरमन के कारण होने वाले दिक्कत भी माना जाता है खास्ते चीकते समय होने वाले दर्द को प्लूरीसी नामक मेडिकल कंडिशन के रूप में जाना जाता है इस कंडिशन में दर्द धीरे-धीरे कंदे और पीर तक फैलने लग जाता है प्लूरीसी प्लूरा में होने वाले इंफलेमेशन की समस्या है प्लूरा आपके फेपडों के बाहर लिपटी एक पतली जिली नुमा उतक है जो फेपडों की सुरक्षा करती है इसमें होने वाली समस्या पर दिहान न देना आपके स्वास्त जटलताओं को बढ़ाने वाली हो सकती है आईए इस समस्या के लक्षन और बचाओ के तरीकों के बारे में जानते हैं सबसे पहले बात करते हैं इसके लक्षनों की प्लूरिसी की समस्या और सीने में होने वाले समानने दर्द के बीच अक्सर अंतर कर पाना मुश्किल होता है हलांकि इसमें दिहान देने वाली बात ये है कि प्लूरीसी का दर्द सांस लेने, खासने या छीकने पर बढ़ जाता है कुछ लोगों में ये सांस की तकलीफ का भी करण बन सकता है इसके करण बुखार और कफ आने की भी दिक्कत हो सकती है वहीं ये समस्या किसी भी उम्र के व्यक्ति को हो सकती, इसलिए सभी को विशेश साफधानी बरत्ते रहने की सला दी जाती है ऐसे में इस सवाल आता है कि प्लूरीसी की समस्या क्यों होती है स्वास्त विशेशगे बताते हैं कि कई ऐसी स्थितियां है जो plurisi का कारण बन सकती है ऐसे में इसकी सही जानकारी और बचाओ के बारे में जानना बहुत जरूरी है वारेल संक्रमर जैसे flu, influenza, bacterial संक्रमर जैसे pneumonia, autoimmune विकार, TB आदी के कारण इस तरह की समस्याओं का जोकिम ज्यादा होता है रिब फ्रेक्चर या सीने में चोट और दवाईयों के दुश प्रभाव के कारण भी इस तरह की दिक्कतों के विक्सित होने का जोकिम बन जाता है अब सवाल आता है कि प्लूरीसियों को कैसे ठीक किया जाए प्लूरीसियों का समय रहते पता चल जाने पर इसका इलाज और इससे सम्मंदित जटिलताओं को आसानी से कम करने में मदद मिल सकती है इसके लिए जाच के अधार पर उन कारणों के बारे में जानने की कोशिश की जाती है जो प्लूरीसियों का कारण बनती है इसके लब आप इससे बचने के लिए कुछ उपायों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं रोज मर्या की जीवन में कुछ बातों का ध्यान रखकर फ्लियूरीसी की जोखिमों को कम किया जा सकता है इसके लिए धूमरपान छोड़ना सबसे ज़्यादा जरूरी है बैक्टिरिया या वारेल संगरमन को रोकने के लिए स्वच्चता का विशेश ध्यान रखना चाहिए हाथ धोना इसमें आपके लिए विशेश मददकार साबित होता है लंबे और गहरे सांस के अभ्यास की आदत फेपडों को स्वस्त रखने और इससे सम्मंदित बिबारियों के जोखिम को कम करने में मदद करती है फिलाल इस वीडियो में इतना ही अगर ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्क्राइब करना ना भूलें